चलिए बनाते हैं घर की दूद की मलाई से देशी गी यहाँ पर मैंने 7-8 दिन की मलाई लिए जो रोजाना दूसरे निकाल कर इखटा किया है एक बड़ी बोल में मलाई को ट्रांसफर कर हैंड ब्लेंडर से इसको ब्लेंडर से इसको ब्लेंड करेंगे पहले थोड़ा हलका गरम पानी अट करेंगे एक कप और इसको ब्लेंड करेंगे फिर इसमें चिल्ड पानी डाल कर दोबारा ब्लेंड करेंगे लेजे हमारा मक्खन निकल आया है अब इसको दबा दबा कर इसका पाने निकाल कर एक भगोना ये कड़ाई में डाल कर करम करेंगे मीडियम फिलेम पर इसको चलाते वे पकाएंगे मक्खन से घी बनना स्टार्ट हो गया इसको चलाते जाएंगे और जब तक इसको ठंडा करेंगे और एक जार में ट्रांसफर करेंगे लीजिए हमारा देशी की तयार है वीडियो पसंद आये तो लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए